जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार और एक जबरदस्ती क्लास में। सबसे पहला 2024 का क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़िए। सवाल में दोस्तों आपके सामने ये कहा गया है the price of a school bag and a school dress are in the ratio of यहां पर eight ratio seven, the price of the school bag is 400 more than the school dress. तो यहां पर प्राइस हमारा कितना होगा? पहले मैं बेसिक लेवल के क्वेश्चंस के साथ में शुरुआत करूंगा। तो यहां पर पहले बोला गया कि देखिए बैग का और ड्रेस का यहां पर किसका अनुपात दिया गया बताइए। तो बोलेंगे सर ये बैग का और यहां पर ड्रेस का जो हमारा अनुपात है वो हमारा कितना है, तो आठ अनुपात सात है। क्वेश्चन में ये कहा गया है कि बैग की कीमत चार सौ रुपए ज्यादा है। अब यहां देखो ये कितना ज्यादा है, तो बोलोगे सर एक यूनिट, और यही एक यूनिट का मान सवाल में कितना दे रखा है, तो एक यूनिट का मान सवाल में चार सौ रुपया दे रखा है। अगर एक यूनिट का मान सवाल में चार सौ रुपये दे रखा है तो ड्रेस का कीमत हमारा कितना होगा, तो सात यूनिट होगा। सात यूनिट का मतलब कितना हो जाएगा, तो अट्ठाईस हो जाएगा। कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो अट्ठाईस सौ, यानी option number B for Baahubali. Clear है ये बात यहाँ पे? आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। अगला सवाल यहाँ पर क्या कहा गया आप लोगों के सामने 2024 का क्वेश्चन है। ए और बी का अनुपात आठ तेरह है, बी सी का अनुपात पांच आठ है, सी का अनुपात इतना है, तो ए बी सी डी का अनुपात हमारा कितना होगा, जल्दी से बताइए भाई यहाँ पर फटाफट भाई जल्दी से बताइए। सभी लोग ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, चलिए ठीक है, हम लोग यहाँ देखते हैं कि क्या ऑप्शन नंबर हमारा ए सही है। तो अब असल में होता क्या है, जैसे आपको है ना कोई चीज दिखाता हूं मैं, आप तुरंत उसके ऊपर में हावी हो जाते हो, अरे सर ने ये मेथड बताया, तुरंत लगाते हैं आंसर आते हैं। यहाँ पर इसको थोड़ा कम इस्तेमाल करते हो। अब देखो गलती नहीं है, मैंने जैसे आपको मेथड क्या बताया, मैंने आपको बताया यहाँ पर कि ए बी है, बी सी है, सी डी है। अब यहाँ पर आपने सेम काम कर दिया कि ए ले लिया, बी ले लिया, सी ले लिया, डी ले लिया, ठीक है। ए बी का अनुपात हमारा कितना है, तो आठ है और मेरे भाई यहाँ पर तेरह है। बी और सी में अनुपात कितने का है, तो पांच और आठ का है। सी और डी में अनुपात कितने का है, तो चार और पांच का है यहाँ पर। अब उसके बाद में रेशियो कैसे निकालोगे, तो आप यहाँ बोलोगे चार के बगल में चार लाते हैं, चार के बगल में चार लाते हैं, पांच के बगल में पांच लाते हैं, आठ के बगल में आठ लाते हैं, तेरह के बगल में तेरह आएगा, तेरह के बगल में तेरह आएगा। कोई भी डेटा भाई, कोई भी डेटा अगर किसी में कॉमन होता है ना, जैसे कोई डेटा कॉमन है, अब आप लोग यहां पर दो तरीके से कर सकते हो। देखो तरीका नंबर एक, या तो मल्टीप्लाई करो आठ इंटू पांच चालीस, चालीस का चार गुना कितना हो जाता है, एक सौ साठ हो जाता है। पांच चौके बीस और बीस को यहां पर तेरह से गुना करोगे तो दो सौ साठ हो जाएगा भाई। उसके बाद में यहाँ पर तेरह का आठ गुना एक सौ चार, एक सौ चार का मेरे भाई चार गुना चार सौ सोलह हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद में तेरह का आठ गुना एक सौ चार, एक सौ चार का पांच गुना कितना हो जाएगा, तो पांच सौ बीस हो जाएगा। अब सबको आप यहाँ पर चार से काट दो, तो चार से काटोगे तो हो जाएगा चालीस, चार से काटोगे तो चार छक पैंसठ हो जाएगा भाई, चार से काटोगे तो एक सौ चार हो जाएगा, चार से काटोगे तो एक सौ तीस हो जाएगा। तो ये आंसर ढूंढोगे चालीस, पैंसठ, एक सौ चार और एक सौ तीस, एक ये तरीका हो गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। पेपर में अगर तुम्हारी जगह मैं होता, मैं जीवन में ये घटिया काम कभी नहीं करता। मैं यहां पर क्या देखता भाई मेरे कि ए और बी का रेशियो कितना है, आठ और तेरह है। चाहे मैं बाकी क्वेश्चन पढ़ता ही नहीं, मुझे इससे कोई मतलब ही नहीं है, मेरे घर का तो क्वेश्चन नहीं है ना, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और वो भी दो हज़ार चौबीस में दो महीना पहले आया। मैं हजार बार बैच से लेकर के आज तक शुरू से मैंने जब जब स्टार्ट किया तब तो पढ़ा है, तो मैंने यही कहा कि भाई ए और बी में अगर आठ और तीन का रेशियो है तो यहां जब भी आएगा रेशियो तो वही बनना चाहिए। आप पांच से काटो तो एक ये बंदा आठ और तेरह का रेशियो दे रहा है, ये हमारा दो और पांच का दे रहा है, ये यहां पर दो से काटोगे कटेगा ही नहीं, और ये दो से बीस से काटोगे दो और तीन का रेशियो है। तो यहां आठ और तेरह, तो यहां पर भी आठ और तेरह, यानी सिर्फ एक यही ऑप्शन आंसर है, बाकी तो हमारा आंसर ही नहीं है।
बाकी से हमें मतलब ही नहीं है। अब आप बोलोगे सर अगर दो ऑप्शन ए और बी का सेम हो जाता तो, अरे ए और बी के दो ऑप्शन सेम हो सकते हैं, इतनी बुरी तो कंडीशन नहीं है ना कि बी और सी के भी दो ऑप्शन सेम हो जाए। आप ए और बी आठ और तेरह में देख रहा हूं, आप बी सी देख लो, पांच आठ देख लो, पांच आठ ये, पांच आठ ये, पांच आठ ये, पांच आठ ये, बी सी भी सेम निकल जाए, सी डी देख लो यार, सी डी चार पांच है, चार पांच चार पांच चार पांच चार पांच, कौन सा ऑप्शन है? यही छोटी छोटी चीज आपका समय बचा करके आपको पेपर में देंगे, याद रखिए। तो बेसिक तो मेरा कराना कर्तव्य था, धर्म था, टीचर के नाते मैं कराऊंगा ही कराऊंगा, लेकिन जो अपने सिलेक्शन के माध्यम से, जिसके माध्यम से हमने पांच सरकारी नौकरियां निकाली हैं, उससे आपको मैं क्या सिखा सकता हूं, तो वो यही वाली बात की छोटी छोटी चीजें जो पेपर में देखनी होती है। क्योंकि आप यहाँ पेपर याद रखिए मेरे भाई, पेपर सब्जेक्टिव नहीं दे रहे हो आप, आप पेपर ऑब्जेक्टिव दे रहे हो, और अगर ऑब्जेक्टिव दे रहे हो यहाँ पर तो बस इस बात को मान करके चलो कि आपके पास में ऑप्शन है तो फायदा उठाओ, ठीक है। आज में कहा गया the ratio of marks of A and B is three ratio four, B and C is four ratio five, if the difference in the marks of A and C is thirty, how much marks did B get? B को यहां पर कितने मार्क्स मिले हमें यहां पर ये बता दो। तो हमने कहा ठीक है यार, हम रेशियो वेशियो बना लेते हैं और क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर। तो देखो ए और बी, मतलब जो क्वेश्चन मैं आपको वहां पर दिखा रहा था बस उसी में लैंग्वेज हमने डाल दी। हमने कहा यार ए और बी का अनुपात हमारा तीन और कितना है, चार है, बी और सी का अनुपात हमारा कितना है, अगर तुम चार हो गए तो हम पांच हो जाएंगे। बड़े प्यार से इसने बोला यहाँ पे, मिश्रा जी फिसल गए। तो यहाँ तीन और चार, चार और पांच ये हमारा हो गया। क्वेश्चन में यहाँ पर क्या कहा गया, difference of A and C, ये जो तीस है ना ये हमारा ए और सी का डिफरेंस है, मतलब कितने का मान है, तो दो का मान है, और हमसे किसका मान निकाला गया है, चार का। बस यहाँ डबल कर दो, तीस का डबल साठ हो जाएगा। बीच बीच में थोड़ा हल्का सवाल भी दे रहे हैं ताकि आप आंसर देते रहा करो और मजा आते रहे, ये ना लगे कि बस हम पढ़ाए जा रहे हैं, आपके दिमाग में तो कुछ जा ही नहीं रहा है, ठीक है। आज ये चलिए, जैसे मेरे भाई मैंने आपको बताया ना, वैसे आपके सारे स्मार्ट अप्रोच, सारे कलेक्शंस, मेरे सारे नोट्स जो मैंने अपने हाथों से लिखा है वो सब कुछ आपके फॉर्मूला बुक में दिया गया है। जो चीज़ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो ऑलरेडी इस किताब में मौजूद है, ठीक है। ब्रह्मास्त्र इसको ऐसे ही नाम नहीं दिया गया, गणित के अंदर में इस्तेमाल होने वाले सारे के सारे कंसेप्ट आपकी एक मात्र किताब में है, ठीक है। कहीं पर भी पढ़ते हो, किसी भी कोचिंग में पढ़ते हो, जो टीचर ने तुम्हें पढ़ाया होगा उससे दो लाइन इसमें फालतू मिलेगा। यानी अगर ये किताब आपके पास में है तो यूं समझ लीजिए कि आप एक तरीके से हर एक टीचर, हर एक नोट्स, आप यहाँ पर हर एक टेस्ट को हो गया, हर एक एग्जाम को हो गया, हर एक सब चीज को हो गया, आप इसे कवर कर रहे हो, क्योंकि ये पूरे गणित का निचोड़ है, ठीक है। ये पूरी किताब आपकी तीन सौ बीस पन्ने में आती है, रुपए में नहीं कह रहा हूं मैं, तीन सौ बीस पेजेस की है, और वो भी पूरी की पूरी कलरफुल है और बहुत ही बढ़िया तरीके से कैलकुलेशन के ट्रिक, सारे कंसेप्ट एक एक एग्जाम्पल के साथ में इसके अंदर में दिए गए हैं। और पेपर के अंतिम समय में रिविजन करने का सबसे सुपर डुपर बुक है। तो फ्लिपकार्ट हो, अमेजन हो, आप इसे कहीं से भी एक सौ निन्यानवे रुपए के अंदर में इसे मंगा सकते हैं। और अभी ऑफर है तो वन नाइनटी नाइन का है, बाद में शायद ये टू फिफ्टी या समथिंग का हो जाएगा। तो इसे मंगा करके बढ़िया तरीके से आप अपनी पढ़ाई को अंजाम दीजिए और सीखिए नए कंसेप्ट को, ताकि आप भी दूसरों के आगे हीरो बन पाए, पढ़िए और नौकरी निकाल पाए अपने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या कहा, जरा पढ़ो। A sum of money was divided between Cyrus, Rohan, Misti. तो यहाँ सी उठाओ, आर उठाओ, एम उठाओ। ratio ऑफ सी और आर का हमारा कितना है, तीन और दो। बस जो मैंने पढ़ाया, सी हो गया, आर हो गया और क्या हो गया मेरे भाई, एम हो गया। तो कहा गया यहाँ पर साइरस और रोहन का जो अनुपात है वो कितना है, तो तीन और दो है यहाँ पे। उसके बाद में मेरे भाई यहाँ पर साइरस रोहन का, while the ratio of sum received by Rohan और मिस्ती, तो रोहन तुम्हारा सात है तो मिस्ती तुम्हारा कितना है, तो बारह है। अब क्वेश्चन में कहा गया कि यदि साइरस को अठारह सौ रुपए लेस मिलते हैं और किससे, यहाँ पर मिस्ती से, साइरस को मेरे भाई कम मिलता है किससे, मिस्ती से, तो रोहन को कितना मिला। अब मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, सबसे पहले आप यहाँ देखो, सात है तो सात आएगा, दो है तो मेरे भाई दो आएगा। यहाँ पर ये तुम्हारा इक्कीस हो जाएगा, ये तुम्हारा चौदह हो जाएगा और ये तुम्हारा चौबीस हो जाएगा। क्वेश्चन में ये जो अठारह सौ रुपए हैं ये क्या है, तो डिफरेंस है, और किसका डिफरेंस है, तो सी का और एम का, इनका मेरे भाई डिफरेंस है, यानी कितने का मान है, तीन का। और हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, तो हमें चौदह का मान निकालना है। मेरे भाई जिसकी वैल्यू दी होती है डिवाइड करना है, जिससे निकालना है गुना करना है, तो 600 का यहाँ पर 14 गुना कुल मिलाकर के हो जाएगा चौरासी सौ, और चौरासी सौ का मतलब कौन सा ऑप्शन है, तो option number D for Devsena है। हम ऐसा भी कर सकते थे कि यार सात का मल्टीपल है तो सात का मल्टीपल देखते हैं, लेकिन ये भी सात से कट रहा है, ये भी कट रहा है, तो उस केस में हम यहाँ पर नहीं कह पाएंगे इस बात को लेकर के। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ क्वेश्चन नंबर बारह देखिए क्या कहा गया है। कहा गया कि student in three batches of a dance class are, ये तीन बैचेस में यहाँ पर बच्चों की संख्या अगर 20 हम हर किसी में बढ़ा देते हैं, चार पांच सात हो जाता है, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, ये अक्सर पूछा जाता है, है तो बहुत हल्का क्वेश्चन लेकिन पेपर में ज्यादा पूछा जाता है, उसमें भी दो तीन परसेंट बच्चे छोड़ के चले आते हैं, मत छोड़ना कभी भी। जैसे पहले क्या था, एक क्लास में बच्चों की अनुपात यहाँ पर ये थी, हर किसी में हमने बराबर बढ़ा दिया, इसमें भी बीस बढ़ाया, इसमें भी बीस बढ़ाया और इसमें बीस बढ़ाया, और अब ratio हमारा हो गया दो हो गया, चार हो गया, पांच हो गया और सात हो गया। अब आप एक बात बताओ, इसमें कितना यूनिट आपने बढ़ाया है, तो बोलोगे सर दो यूनिट, और यहाँ पर आपका जो बढ़ा है वो कितना बढ़ा है, तो बीस बढ़ा है, तो हमने यूनिट में कितना बढ़ाया, दो, और वैल्यू हमारी बढ़ी कितनी, तो मेरे भाई बीस, यानी ये बीस जो है कहीं ना कहीं कितना यूनिट का मान है, दो का मान है। और हमसे पूछा क्या गया है, बच्चों की संख्या पहले पाँच तीन आठ और दो मेरे भाई कितना हो जाएगा दस, दो से काटोगे दस बार में दस इंटू दस कितना हो गया, तो सौ हो गया। इसमें दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक यहाँ पर जब हर किसी में बराबर इंक्रीज हो रहा हो और एक यहाँ पर जब अनइक्वल इंक्रीज हो रहा हो, तो ये आपका टाइप नंबर वन है। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखिए, सीजल का प्यारा सा क्वेश्चन है, क्या कहा गया जरा पढ़िए। कहा गया यहाँ पर, ये क्वेश्चन थोड़ा फंसाएगा आपको, मैं पहले बोल दे रहा हूँ, डिस्क्लेमर है, ठीक है। By mistake instead of dividing rupees seven hundred two among Ram, Ramesh and Naresh in the ratio इतना, it was divided in the ratio इतना, who gain the most and by how much. मतलब यहाँ पर तुम इसके ताज तख्ते पर चार सितारे भी लगा दोगे ना तो भी लगेगा कि ये सितारे कम हैं, समझ गए बात को लेकर के। मतलब हमको बोला गया पैसा बांटने को, ठीक है, हमको थोड़ा कम सुनाई दिया, तो बोला गया था कि यार तीन चार और छह के अनुपात में पैसे बांटना, और मैंने इसका उल्टा करके यहाँ पर one upon three, one upon four, one upon six के अनुपात में बांट दिया। ये रॉन्ग है, ये राइट है। तो एक्चुअल में इसके कारण किसको फायदा मिला और कितना मिला, सबसे अधिक किसने और कितना लाभ प्राप्त किया, ये बताना है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो जो हमारा रॉन्ग डेटा था, जो हमारा गलत डेटा था, वो हमने क्या किया, जो गलत ratio है वो यहाँ पर क्या है, और जो एक तरीके से मेरे भाई यहाँ पर राइट ratio है यहाँ पर वो क्या है। तो रॉन्ग की अगर हम बात करते हैं तो देखो रॉन्ग में यहाँ पर क्या, अब ये फ्रैक्शन में है, फ्रैक्शन को किस में कन्वर्ट करना है, तो ratio में कन्वर्ट करना है। या तो ऐसा उपाय कर लो भाई मेरे, जैसे तीन चार और छह कैल्शियम बारह से लेकर के हर किसी में गुना कर दो, तो जैसे हो गया तीन चार छह कैल्शियम बारह होता है तो बारह बारह बारह, तीन से काटेंगे तो कितनी बार में कटेगा, चार बार में, चार से कटेगा तीन बार में, छह से कटेगा दो बार में। यानी यहाँ पर आप ये बात बोलोगे कि सर रॉन्ग ratio हमारा था चार तीन और दो, मैंने इसमें बांट दिया, और बांटना कितना था तो बोलोगे सर तीन चार और छह। अब ये ratio सारे के सारे अलग हो गए।
अब क्या करें भाई, ratio अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन जो सम था, जो अमाउंट था, वो तो सेम ही रहेगा। जैसे मैंने पांच सौ रुपए आपको दिए और आपने कहा, मैंने कहा इसको बांट दो आप एक दो और तीन के ratio में, आपने उसको तीन दो और एक के ratio में बांट दिया, लेकिन जो बांटा है, जो बंटवारा किया है, वो पांच सौ रुपए का ही तो किया है। यानी जो सम टोटल आना चाहिए वो सेम आना चाहिए। यानी यहाँ पर रॉन्ग का और राइट का जो सम टोटल आना चाहिए वो मेरे भाई क्या आना चाहिए, सेम। तो अगर हम देखें चार तीन सात और दो हमारा कितना आ रहा है, तो इसका सम नौ आ रहा है। और यहाँ देखें तो छह चार दस तीन मेरे भाई कितना आ रहा है, तेरह आ रहा है। ये हो गया भाई साहब गलती, यही ब्लंडर हो गया कि सम ही मेरा बदल गया पूरा का पूरा यहाँ पर, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा मेरा सम बदल गया तो मैं क्या करूं, तो सबसे पहले इस सम को मैं इक्वल करूंगा। इक्वल करने का मतलब यहाँ पर क्या है दोस्तों, तो इक्वल करने का मतलब जैसे नौ है इसके पास में तो तेरह से गुना, और जिसके पास में तेरह है उसे नौ से गुना। इसको हम किससे गुना कर रहे हैं, तो इसको हम यहाँ पर तेरह से गुना कर रहे हैं, याद रखना। और इसको हम किससे गुना कर रहे हैं, तो इसको हम नौ से गुना कर रहे हैं, याद रखना। तेरह का चार गुना बावन हो गया, तेरह का तीन गुना उनतालीस हो गया, तेरह का दो गुना छब्बीस हो गया। और यहाँ पर अगर बात करोगे तो नौ का तीन गुना सत्ताईस हो गया, नौ का चार गुना छत्तीस हो गया, नौ का छह गुना चौवन हो गया। तो जो इंसान जिसको छब्बीस रुपए मिलते थे आज उसको चौवन मिल रहे हैं, कितना ज्यादा मिल रहा है, अट्ठाईस यूनिट ज्यादा मिल रहा है। कितना ज्यादा मिल रहा है, अट्ठाईस यूनिट ज्यादा मिल रहा है। तो फायदा यहाँ पर किसको मिला है, तो फायदा तीसरे वाले इंसान को मिला है, यानी किसको मिला है, तो नरेश को मिला है, ठीक है। किसको मिला, क्योंकि देखो इतना फायदा किसी को नहीं मिला। बावन वाले को सत्ताईस मिला, इसका तो नुकसान ही हुआ है। उनतीस वाले को यहाँ छत्तीस मिला, इसका भी नुकसान हुआ है, तो इसी को फायदा हुआ है। नरेश कहाँ पर है, एक ही ऑप्शन में, बस उसको टिक कर दो। वैल्यू निकालने की तुम्हारी इच्छा है तो निकाल लो। वैल्यू कैसे निकालोगे, तो बोलोगे सर ये जो सात सौ रुपए था ये हमारा सम टोटल था। सम टोटल का मतलब यहाँ पर तेरह नवा एक सौ सत्रह का मान था, और हमें निकालना कितना है, जितने का फायदा हुआ है। एक सौ सत्रह से काटेंगे तो छह बार में अट्ठाईस का छह गुना कितना होता है, एक सौ अड़सठ होता है, खेल खत्म। समझ गए। तो ये वाला जो क्वेश्चन आता है ये ऐसे ही आता है कि पहले बांटना कुछ और में था, बांट कुछ और में दिया, तो जिसमें बांटना था वो लिखो, जिसमें बांटा है वो लिखो, इसका सम टोटल, इसका सम टोटल पहले बराबर करो। बराबर करने के बाद में तुम्हें ऑटोमेटिक दिख जाएगा किसको फायदा हुआ और कितने का हुआ। ठीक है भाई, आ जाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देख लीजिए क्या कहा गया। चौदह नंबर सवाल सीपीओ का क्वेश्चन है आपका, क्या पूछा गया पढ़िए। Two number are in the ratio three and seven, if eleven is subtracted from each the ratio between them become seven twenty. मतलब दो संख्याएं हमारा यहाँ पर तीन और सात के अनुपात में है, हमने इसमें से भी ग्यारह घटा दिया, इसमें से भी ग्यारह घटा दिया, अब यहाँ पर ये सात और बीस के अनुपात में हो गया। इसके लिए मैंने आपको तीन मेथड पढ़ा रखा है। मेथड नंबर वन जो कि हम बेसिक से कर सकते हैं, मेथड नंबर टू यहाँ पर, ठीक है, जो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन है, और method number three difference method है। मैं आपको डिफरेंस मेथड पहले बता रहा हूँ। पहले यहाँ पर क्या बता रहा हूँ, मेथड नंबर टू। यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो इसे हम बोलते हैं डिफरेंस नंबर, मतलब डिफरेंस मेथड। बेसिक बेसिक मैं नहीं बताने वाला यार, डिफरेंस मेथड। अब ये डिफरेंस मेथड हमें क्या सिखाता है, तो जब डिफरेंस मेथड का ये कहना है, सुनो, जब दोनों में बराबर का इंक्रीज हो या जब दोनों में बराबर का डिक्रीज हो, तब तुम मुझे वहां पर याद कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर डिफरेंस मेथड में यहाँ देखो तो इसमें भी यहाँ पर कितना किया है तुमने, ग्यारह सब्ट्रैक्ट किया है, और इसमें भी कितना किया तो ग्यारह सब्ट्रैक्ट किया है, यानी ये दोनों का जो सब्ट्रैक्शन है वो क्या है, सेम है। तो डिफरेंस मेथड बस ये कहता है अगर मेरे भाई यहाँ पर ये सेम है ना, तो हमारे आपस के जो अंतर है यहाँ पर ये अंतर और यहाँ पर ये कितना है, तेरह है मेरे भाई, ये भी अंतर क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। तुम चाहते हो कि बात बराबरी में हो तो पहले बराबरी में आओ तो सही, वो वाली बात है। तो ये चार है और ये तेरह है, तो इसे हम क्या करेंगे, बराबर करेंगे। चार वाले को किससे गुना करेंगे भैया, तेरह से, समझ गए बात को लेकर के। और यहाँ पर तेरह वाले को किससे गुना करेंगे, तो चार से गुना करेंगे। अगर आप इसे तेरह से गुना करते हो तो थर्टी नाइन, ये तेरह से करते हो तो नाइन्टी वन हो जाएगा, ये चार से करते हो तो ट्वेंटी एट और ये चार से करते हो तो मेरे भाई कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। अब आप ये देखो ये कितना था नाइन्टी वन और ये हो कितना गया एटी, कितने का नुकसान, ग्यारह का। और क्वेश्चन में कहा भी था कितना कम किया गया है, तो ग्यारह कम किया गया है। अब क्वेश्चन में क्या कहा, फाइंड द स्मॉलर नंबर, तो यहाँ पर ये बताओ थर्टी नाइन है और नाइन्टी वन है, स्मॉलर कौन सा है थर्टी नाइन, कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, समझ गए बात को लेकर यहाँ पे, ठीक है, कोई दिक्कत की बात, तो ये हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा बिल्कुल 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 हमारा सही उत्तर होगा। अब बात आती है कि सर इसको दूसरा तरीका क्या है जिससे बना सकते हैं, वो है दोस्तों हमारा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। क्या पता कभी यहाँ ग्यारह कम किया और यहाँ बारह कम किया, तो वहां पर ये मेथड फेल हो जाएगा तुम्हारा डिफरेंस मेथड। तो वहां पर जो अप्लाई कर पाओगे वो कौन सा कर पाओगे, तो वो यहाँ करोगे क्रॉस। क्या कर पाओगे मेरे भाई यहाँ पर क्रॉस, तो याद रखना मेथड नंबर थ्री मैंने जो बताया वो यहाँ पर क्रॉस है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन इसे हम कहते हैं। ठीक है, अब वो हम यहाँ पर कैसे करते हैं जरा वो देखो। तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन की अगर हम बात करें यहाँ पर तो क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन में अगर आप देखोगे तो पहले संख्याएं तीन और सात के अनुपात में थी, बाद में यहाँ पर सात और बीस के अनुपात में बन गई, और आपने यहाँ पर ग्यारह इधर भी कम किया, ग्यारह इधर भी कम किया है, तो माइनस और माइनस मेरे भाई आप उड़ा दो क्योंकि इसकी आवश्यकता आपको नहीं है। अच्छा, नीचे वाले का गलती से रेशियो मत ले लेना, बहुत मार मारेंगे जान लो। यहाँ पर अब क्या करना है, क्रॉस मारना है। बीस इंटू तीन कितना होता है और सात इंटू सात कितना होता है, उनचास। तो यहाँ सिक्सटी में से फोर्टी नाइन को घटा दो, कितना यूनिट आ जाएगा, ग्यारह यूनिट आ जाएगा। कितना यूनिट आ जाएगा, ग्यारह यूनिट, बराबर ग्यारह के सात गुना में से ग्यारह का बीस गुना घटा दो, ग्यारह के सात गुना में से ग्यारह का बीस गुना घटा दो तो ग्यारह का तेरह गुना आ जाएगा। तो यहां से मेरे भाई तुम्हारा एक यूनिट का मान कितना निकल जाएगा, तेरह। और अगर एक यूनिट का मान तेरह निकल जाएगा तो स्मॉलर वाले की वैल्यू एक यूनिट का मान तेरह है तो तीन यूनिट का मान मेरे भाई थर्टी नाइन होगा, और इसकी वैल्यू कितना होगा, तेरह सत्ते इक्यानवे। स्मॉलर संख्या पूछा था थर्टी नाइन बताते खेल खत्म हो जाता। समझ के बात को लेकर के, तो डिफरेंस को डिफरेंस से हमें क्या करना होता है, बराबर करना होता है, ध्यान रखिए आज ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फेज ट्वेल्व का सवाल है 2024 का, क्या कहा गया जरा पढ़िए। यहां पर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन काम आएगा, इसीलिए हम सिखाए थे। दो संख्याएं इतने के अनुपात में है, यदि छोटी संख्या में तीन जोड़ा जाए और बड़ी में सात घटा दिया जाए तो उनका अनुपात एक और एक हो जाता है। ये यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरीके से है बात हमारा, और बाद में यहाँ पर ये एक और एक हो जाते हैं। क्या कहा गया बताना, तो बोला गया छोटी संख्या में तीन जोड़ दिया जाए, ये छोटी है इसमें तीन जोड़ दिया जाए, ठीक है, और बड़ी में से सात घटा दिया जाए, बड़ी में से सात यहाँ पर घटा दिया जाए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये बराबर हो जाएंगे, इनमें कहीं कोई मतभेद नहीं रहेगा। हमने कहा गुरुजी क्रॉस मल्टीप्लीकेशन यहाँ पर ध्यान रखिए, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन क्या है, तो बोलोगे सर यहाँ पर वन इंटू फोर फोर होता है, वन इंटू फाइव फाइव होता है, बड़ा में से छोटा घटाओ, पांच में से चार घटाओ, कितना यूनिट आ जाएगा, एक यूनिट आ जाएगा।
उसके बाद में यहाँ पर ये हो गया मेरे भाई कितना, तो माइनस का सेवन, और ये हो गया हमारा कितना, तो हो गया भाई तीन। तो बड़ा कौन है, तीन है। जैसे यहाँ पांच बड़ा था और पांच ने चार को घटाया, वैसे यहाँ तीन बड़ा होगा तो तीन मेरे भाई घटाएगा, और किसे घटाएगा, तो माइनस सात को। और तीन जब इसे घटाएगा ना तो ये तुम्हारा तीन जमा सात यानी कितना हो जाएगा मेरे भाई, तीन जमा सात का मतलब दस हो जाएगा। तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, दस। और अगर एक यूनिट का मान दस हो गया तो ये चालीस और ये कितना है, पचास है, यानी कौन सा ऑप्शन सही है, तो सी फॉर कह भी दो प्यार है, ये हमारा करेक्ट आंसर है। समझ गए यहाँ पे मजा आ रहा है भाई, जल्दी से बताओ आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके अपना प्यार सपोर्ट जताते रहो, ठीक है। आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आपको लेकर के चलते हैं। अगला सवाल यहाँ दिखाते हैं क्या कहा गया। बोला गया दो संख्याएं चार पांच के अनुपात में है, सत्रह को यहाँ दोनों में से घटा दिया तो नया नंबर ग्यारह चौदह के अनुपात में आ गया, बीस को दोनों में जोड़ दोगे तो नया नंबर तुम्हारा क्या बनेगा। इसी क्वेश्चन को एज में बदल दो और एज में ये कह दो कि दो लोग इस अनुपात में थे, सत्रह साल के पहले उनका रेशियो इतना था, बीस साल के बाद का एज कितना होगा। सेम क्वेश्चन तुम्हारा एज आता है। हर्ष भाई वीओडी 2.0 में अभी एवरेज इसीलिए नहीं है क्योंकि मैं उसे पढ़ाऊंगा। उसकी अनाउंसमेंट अगर आपने सुनी होती तो मेरे भाई कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं आती। आपने अनाउंसमेंट नहीं सुनी है इसलिए आपको दिक्कत है। आप इंक्वायरी नंबर पर भी फोन करते तो आपको पूरी जानकारी दे दी जाती, ठीक है। तो निश्चिंत रहो भाई। अब ये हमने कहा चार और पांच के अनुपात में थे, दो संख्याएं चार पांच के अनुपात में थे, प्रत्येक में से सत्रह घटा दिया जाए, दोनों में बराबर घटाया जा रहा ना, डिफरेंस मेथड लगा लो, ठीक है। अब उसके बाद में ये कितना हो जाता है, ग्यारह और चौदह हो जाता है, डिफरेंस मेथड लगाएंगे यार यहाँ पे। अब सबसे बड़ी बात, दोनों में से हमने कितना कम किया तो सत्रह घटा दिया, ध्यान रखना। मैंने यहां पर कहा जो घटाना इधर है वही घटाना इधर है, तो हमारे लिए डिफरेंस मेथड बेस्ट है। अब डिफरेंस मेथड बेस्ट है, डिफरेंस मेथड क्या कहता है, पहले बराबरी तो करो। तो यहां पर इनके में अंतर कितने का है, एक का, और यहां पर इनके में अंतर कितने का है, तीन का। क्या ये एक और तीन हमारे बराबर है? नहीं है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, तीन से बराबर। तो यहाँ पर तीन से मेरे भाई गुना करेंगे तो इधर भी तीन से होगा और इधर भी तीन से होगा। अब आप लोग मेरी भावनाओं को समझो, ये पंद्रह था और ये कितना हो गया, चौदह हो गया। तो पंद्रह से चौदह आने में कितने का नुकसान हुआ है, एक यूनिट का नुकसान हुआ है। और क्वेश्चन में कहा गया ये एक यूनिट किसके बराबर है, सत्रह के बराबर है। ये एक यूनिट किसके बराबर है, तो सत्रह के बराबर है। अब अगर ये एक यूनिट सत्रह के बराबर है तो ये ओरिजिनल हमारी संख्या कितनी आ गई, सत्रह इंटू मेरे भाई बारह। तो बारह यहां पर देख लीजिए, ओरिजिनल संख्या की बात कर रहा हूं मैं, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया twenty is added to each of the original number. तो ये मेरे भाई बारह इंटू सात, चौरासी का चार आठ हाथ में, बारह एकम बारह और हमारा आठ हो जाएगा मेरे भाई बीस। उसके बाद में यहाँ पर क्या हो जाएगा, पंद्रह इंटू सात, पंद्रह का सात गुना एक सौ पाँच और दस यहाँ पर हो जाएगा मेरे भाई पच्चीस। ये ओरिजिनल संख्या थी और इसमें कितना जोड़ने को कहा गया, तो बीस जोड़ने को कहा गया, तो हम इसमें भी बीस जोड़ देंगे, हम इसमें भी बीस जोड़ देंगे, तो ये हमारा हो चुका है मेरे भाई दो सौ चौबीस और यहाँ पर ये हो चुका है दो सौ पिचहत्तर। ये हमारा दो सौ चौबीस दो सौ पिचहत्तर करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर सी फॉर का होना प्यार है।
समझ गए बात को लेकर के? तो ये छोटा सा आपको जनाब ध्यान में लेकर के चलना पड़ेगा। क्लियर है ये बात यहाँ पे कि पहले कुछ और ratio में थे, कम करने पर कुछ और में आ गए, तो इनका डिफरेंस अगर बराबर है यहाँ पर तो डिफरेंस मेथड से बराबर करके वैल्यू निकाल दो और उसके बाद में उस वैल्यू में जोड़ करके अपना आंसर निकाल दो। बहुत शानदार, सभी लोग सी आंसर दे रहे हैं। आइए चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन यहाँ देखिए जल्दी से क्या कहा गया। कहा गया यहाँ पर कॉइन वाले क्वेश्चन, देखो कॉइन वाले क्वेश्चन कैसे करते हैं। एक बैग में एक रुपए का सिक्का है, पचास पैसे का सिक्का है, पच्चीस पैसे का सिक्का है और वो इस अनुपात में है। टोटल अमाउंट बैग का हमारे पास में इतना है, तो हमारे पास में पचास कितना होगा। कॉइन वाले सवालों में क्या करना होता है, तो पहले कॉइन वाले सवाल में देखो तो बोलोगे सर पचास पैसे का सिक्का है। पहली बात यहाँ पर कितने कितने के सिक्के हैं वो जरा देखो, तो बोलोगे सर एक रुपए का सिक्का है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर पचास पैसे का सिक्का है, फिर उसके बाद में पच्चीस पैसे का सिक्का है, ठीक। अब उसके बाद में ये एक रुपया पचास पैसा पच्चीस पैसा, इनका मेरे भाई संख्या कितना है यहाँ पर ये देखो, तो बोलोगे सर ये हमारा तीन चार और यहाँ पर छह के अनुपात में है। सिक्के वाले सवालों में पता है यहाँ पर क्या होता है, सिक्के वाले सवालों में सिक्कों की अगर संख्या दे देती है तो वैल्यू पूछ लेता है, या वैल्यू दे देता है तो मेरे भाई यहाँ पर क्या पूछ लेता है, सिक्का पूछ लेता है। आ जाओ, तो ये मेरे भाई यहाँ पर क्या हो गया, तो ये यहाँ पर हमारा कुछ इस प्रकार से हो गया कि ये रुपए हो गए, ये इनकी वैल्यू हो गई। अब जब गुना करेंगे तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, तो ये बताओ एक रुपए के तीन सिक्के कितने रुपए बनाते हैं, तीन रुपए बनाते हैं। पचास पैसे के चार सिक्के, तो पचास इंटू चार मेरे भाई दो सौ पैसा हो जाता है, और पैसा को रुपया में कन्वर्ट करने के लिए सौ से भाग करते हैं तो ये तुम्हारा दो रुपया बना देगा, ठीक है। पच्चीस इंटू छः कितना पैसा हो जाएगा, डेढ़ सौ पैसा हो जाएगा, और डेढ़ सौ को रुपया में बदलने के लिए क्या करोगे तो पंद्रह बटे दस यानी डेढ़ रुपया ये हमारा हो जाएगा। अगर ये तीन रुपये है, ये दो रुपये है और ये एक रुपये है, तो कायदे से बैग में कितना रुपया होना चाहिए, तो तीन दो पाँच और एक मेरे भाई साढ़े छः होना चाहिए। कितना होना चाहिए, तो साढ़े छः होना चाहिए। तो बैग में हमारे पास में साढ़े छः होना चाहिए, बट हमारे पास में टोटल पैसा है कितना, तो वन फोर्टी थ्री है। हमारे पास में कितना है, तो वन फोर्टी थ्री है, यानी ये जो वन फोर्टी थ्री है ये कितने की वैल्यू है, तो सिक्स पॉइंट फाइव के। और हमसे किसका मान पूछा है, नंबर ऑफ फिफ्टी पैसा कॉइन, पचास पैसों के सिक्कों की संख्या। तो पचास पैसों की सिक्कों की संख्या है कितनी, तो दो है। दशमलव हटा दोगे बीस हो जाएगा, पाँच से काटोगे तेरह बार में, पाँच से काटोगे चार बार में, तेरह से काटोगे ग्यारह बार में, ग्यारह का चार गुना चौवालीस। कौन सा ऑप्शन है भाई, ठीक है, नंबर ऑफ फिफ्टी पैसा कॉइन, तो नंबर ऑफ फिफ्टी पैसा कॉइन चार ही तो होगा भाई। अच्छा sorry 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 मेरे भाई यहाँ पर जो है ना ये ध्यान देना, यहाँ पर जो संख्या पूछी है पचास पैसों की संख्या, तो पचास पैसों की संख्या चार है। पचास पैसों की संख्या मेरे भाई कितनी है, तो चार है यहाँ पर, तो इसको चार से गुना करना है, ये हटा दो यहाँ चला जाएगा। पाँच से काटो तेरह बार में, पाँच से काटो आठ बार में, और तेरह से काटोगे ग्यारह बार में, ग्यारह इंटू आठ eighty eight, option number C जो है बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा। ठीक है, चलो आज आइए चलिए अगला सवाल हम लोग यहाँ देखते हैं। सीएचएसएल का क्वेश्चन पेपर पेन उठा करके जल्दी बनाइए। यहाँ पर इस उन्नीस नंबर सवाल में दोस्तों क्या कहा गया जरा पढ़िए। कहा गया राधिका ने एक बैंक के कैशियर से अनुरोध किया कि वह उसे एक रुपए और उसके बाद में यहाँ पर ठीक है एक हजार आठ सौ पैंतालीस रुपए के चेक के बदले उसे सिक्के दे। कैशियर ने उसे पाँच रुपए, दस रुपए, बीस रुपए के सिक्कों का एक पैकेट इस अनुपात में दे दिया। उसके द्वारा प्राप्त सबसे छोटे सिक्के का कुल मूल्य कितना था? यानी ये मोहतरमा उस बैंक से पाँच रुपए के सिक्के लेकर के आई हैं, उसके बाद में वहाँ पर दस रुपए के सिक्के लेकर के आई हैं और उसके बाद वहाँ पर बीस रुपए के सिक्के लेकर के आई हैं। वहाँ पर इनका अनुपात जो है वो क्या है? तो बोला गया सर देखो कुछ हमारे तीन रुपए के हैं, कुछ यहाँ पर पाँच रुपए के हैं और यहाँ इतने के हैं। तो इसके कारण जो हमारी वैल्यू बनेगी वो हमारी कितनी बनेगी? तो वैल्यू में बात करते हैं तो पंद्रह हो जाएगा, ये पचास हो जाएगा और ये हमारा एक सौ चालीस हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा कायदे से इतना वैल्यू बनना चाहिए। यानी अगर हम बात करते हैं तो जो भी बैंक कैशियर से ये पैसा मिला अठारह सौ पैंतालीस, ये अठारह सौ पैंतालीस हमारा कितने का मान है? तो सभी लोगों का टोटल है। यहाँ पर एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे में पंद्रह जोड़ोगे तो भाई दो सौ पाँच का मान है। और हमसे बोला क्या गया, smallest coin, total worth of smallest coin, तो सबसे छोटा सिक्का पाँच है और इसका पूरा कीमत कितना है, वर्थ कितना है, तो पंद्रह, यानी कितने का मान बताना है, पंद्रह। बेसिकली मतलब जो दिया गया है वो ये दिया गया है कि ये जो है ये तुम्हारा टोटल वैल्यू है, टोटल वैल्यू का मतलब दो सौ पाँच का, और यहाँ बोला गया सबसे छोटे वाले सिक्के के कारण कितने की वैल्यू बनेगी उसका मान बता दो, तो यहाँ पंद्रह का मान कहा गया। अगर हम काटते हैं मेरे भाई तो ये पूरा पूरा नौ बार में कटेगा, नौ पंद्रह एक सौ पैंतीस हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? डी फॉर देवसेना। समझ में आ गया बात यहाँ पे, जल्दी से आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो, अब ये क्वेश्चन भाई यहाँ पर आप लोग कर लेना मेरी तरफ से, इसका आंसर आप लोगों को कहाँ पर देना है, तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। और देखते हैं कि कितने बच्चे बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ पाए। इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ यहाँ पे। मेंस का क्वेश्चन है वो भी दो हज़ार तेईस का, और सभी लोगों से मेरा अनुरोध है कि यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर कहाँ पर दे दोस्तों आप लोग, तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दें। समझ के बात को लेकर के कहाँ पर देना है कमेंट बॉक्स में, तभी तो पता चलेगा कि यहाँ पर आप कितने पानी में है, कितने गड्ढे में है। ठीक है, और इस सवाल का उत्तर अगर आपने दे दिया तो हमारे दिल को ये तसल्ली मिलेगी कि चलो हमने जो पढ़ा है वो हमारे बच्चों ने करके दिखाया है, बहुत खुशी मिलेगी हमें। ठीक है, आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इक्कीस नंबर सवाल यहाँ सीजल में इसका क्या कहा गया जरा पढ़ो। सवाल में ये बोला गया the ratio of prices of coffee and tea is three ratio four and the ratio of their quantity by इतना फैमिलीज इतना, find the ratio of expenditure. ये हल्का सा क्वेश्चन है, कहने का मतलब यहाँ पर ये तुम्हारे पास में कॉफी है और ये तुम्हारे पास में टी है, तो कॉफी और चाय के जो मूल्य का अनुपात होता है वो हमारा तीन और चार होता है। ठीक है, एक परिवार द्वारा उपयोग किए जाने वाली मात्रा, मतलब यहाँ पर ये हमारा क्या हो गया, तो ये हमारा कीमत का मान हो गया, और ये हमारा क्या हो गया, तो कंजप्शन हो गया। कंजप्शन हमारा कितना है, तो चार अनुपात सात। तो इस हिसाब से जो हम क्वांटिटी हम यहाँ पर उपयोग करेंगे वो क्वांटिटी यहाँ पर कितना होगा, कहने का मतलब क्वांटिटी का मतलब यहाँ पर सॉरी एक्सपेंडिचर हमारा कितना होगा। जैसे तीन रुपए किलो चीनी है और हम चार किलो खरीद के लाए हैं तो यहाँ पर खर्चा कितना होगा, तो बारह, और यहाँ पर कितना होगा, तो अट्ठाईस, और बाद में यहाँ पर क्या करो, काट दो। हालांकि बाद में काटने से बेहतर था शुरू में ही काट देते, ये फालतू का काम नहीं करते। चार से चार को काट देते तो तीन अनुपात सात आ जाता और ये सीधा सीधा आंसर हो जाता, ऑप्शन नंबर बी हो जाता। तो कई बार मेंस में ऐसे छोटे छोटे धोखे होते रहते हैं, आसान सवाल पेपर में आते रहता है।
समझ गए बात को लेकर के आइए चलिए। इसी तरीके के साथ में मेरे भाई सारे मैथ्स का सारा कंसेप्ट हमने आपको एक बैच में पढ़ा रखा है, वो है वीओडी टू पॉइंट बैच। तब से बच्चे काफ़ी ज़्यादा बता रहे हैं सर बैच के बारे में बता दो। तो देखो भाई यहाँ पर दो तरह के मेरे पूरे भारत में बैच चलते हैं, एक मेरा रिकॉर्डेड बैच है, दूसरा मेरा लाइव बैच है, ठीक है। और दोनों में फ़र्क यहाँ पर क्या है मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि रिकॉर्डेड बैच किसके लिए बना होता है, उन बच्चों के लिए जिनकी परीक्षाएं काफ़ी फास्ट फास्ट हैं। जैसे अभी जीडी का नोटिफिकेशन देखो आपका जो है पाँच सितंबर को आएगा, अगर मानो एक महीने के अंदर में ही जीडी का पेपर हो जाए तो उस केस में नया बैच तो नहीं ला सकते, ठीक है, क्योंकि कोई भी बैच लेकर के आते हैं तो आठ से नौ महीने लगते हैं कंप्लीट होने में। जैसे अभी सीजल का ही पेपर है, आपका मेंस का पॉइंट ऑफ व्यू से, प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो बच्चों के पास में समय है। किसी को मानो सिर्फ दो ही टॉपिक में दिक्कत है, किसी को सिर्फ अलजेब्रा ही पढ़ना है, उसके चलते उसका स्कोर कम आ रहा है। तो वैसी स्थिति में हमने एक बैच बना दिया रिकॉर्डेड बैच, जो मेरे भाई भारत के सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए है, चाहे एसएससी है, बैंकिंग है, रेलवे है, कोई भी परीक्षा है आपका यहाँ पर है। इसके अंदर में मैंने सारा कंटेंट पढ़ा रखा है और यहाँ प्रॉपर तरीके से अच्छा कंटेंट रिकॉर्ड किया है जो कि सभी एग्जाम्स को कवर भी करता है और सारे लेवल्स भी कवर करता है, ठीक है। इसके अंदर में कुल मिलाकर के आपको हम 300 से ऊपर लेक्चर आपको हम देते हैं, तो 300 से ऊपर आपको वीडियोस मिल जाती हैं। जितने चैप्टर हमने इसके अंदर में पढ़ाया है, हर एक चैप्टर का एक क्लासरूम शीट है, एक पीडीएफ है, प्रैक्टिस शीट है और एक क्लास नोट्स है। 500 से ऊपर आपको इसके अंदर में मेरे भाई टेस्ट मिल जाता है, ठीक है, अलग अलग परीक्षाओं के, जो कि आपकी तैयारी में काफ़ी ज़्यादा फायदा पहुंचाता है। एक रुपये भी अगर एक वीडियो के जोड़ दूँ या टेस्ट के जोड़ दूँ तो भी मेरे भाई 800-900 के करीब में हो जाएगा। लेकिन उसके बाद भी आपका यहाँ पर मेरे भाई वीओडी 2.2 बैच मात्र मात्र आपका छः सौ निन्यानवे में पड़ता है। और वो भी सबसे मज़े की बात बताऊँ क्या है, वैलिडिटी ज़रा देख लो, लाइफ टाइम है, मतलब एक रुपये से भी कम तुम्हें एक वीडियो मिल रही है यहाँ पे, ये मान करके चलो, ठीक है। और ये तुम्हारा मेरे भाई लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में है। रीज़न हमारा शुरू से था कि एजुकेशन को बहुत ही सस्ता बना के रखना, जहाँ मेरा सामर्थ्य हो पाए, ठीक है। तो ये आपको आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से मिलेगा, यहाँ से आप जाकर के इसमें एनरोल कर सकते हैं। टॉपर्स चॉइस बैच है ये, और यहाँ से आप पढ़ाई कर सकते हैं। किसी प्रकार की कोई भी सहायता अगर आपको चाहिए तो आप हमारे इंक्वायरी नंबर पे इस, इस पे या इस पे दोनों पे किसी पे भी संपर्क कर सकते हैं। जैसा मेरा ये वीओडी बैच है, बस उसी तरीके से आपका एक लाइव बैच भी है हमारा। और यहाँ पर लाइव बैच हमारा क्या है, तो इस लाइव बैच में मेरे भाई यहाँ पर हम जो है आपको लाइव पढ़ा रहे होते हैं और आपका आठ से नौ महीने के अंदर में सिलेबस कंप्लीट होता है। तो जिन बच्चों का टारगेट अगले साल का है तो वो यहाँ पर हमारे लाइव बैच में जुड़े। क्योंकि ये लाइव चलता है, इसकी बैंडविड्थ थोड़ी ज़्यादा होती है, खर्चा ज़्यादा लगता है, इसलिए इसकी फीस नौ सौ निन्यानवे और इसकी वैलिडिटी दो साल है। बाकी आज की क्लास कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक है, और अपना प्यार भरा कमेंट ज़रूर देना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है। अपना हमने अपना तो जो है वो पूरी एनर्जी डाली दी आज की क्लास में, बाकी आपको कैसी लगी वो आप ज़रूर बताना, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए, मस्त रहिए, आबाद रहिए। Love you all, take care, bye.